जय हिंद दोस्तों, मगही के सुपरस्टार कहे जाने वाले आशीष यादव जी का दो दिन पहले गाना आता दोस्तों। गाना का टाइटल है कन्यादान। इतना तगड़ा गाना है दोस्तों, इतना तगड़ा गाना है कि मत पूछो। मात्र दो दिन हुआ दोस्तों, बारह लाख से ज़्यादा व्यूज क्रॉस कर लिया दोस्तों, यानी वन पॉइंट टू मिलियन से ज़्यादा व्यूज क्रॉस कर लिया दोस्तों, चालीस हज़ार से ज़्यादा लाइक मिला दोस्तों। और गाना का टाइटल है कन्यादान। और जितना भी गाना आ रहा है दोस्तों आशीष यादव जी का, वो गाना सुपर डुपर हिट हो रहा है दोस्तों, क्योंकि आशीष यादव जी का जो आवाज़ है भैया, आजकल लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है। और इतना ज़्यादा पसंद आ रहा है दोस्तों कि आशीष यादव जी का जितना भी गाना आ रहा है दोस्तों, लगभग चौबीस घंटा में तीन लाख, चार लाख, पाँच लाख व्यूज मिल रहा है दोस्तों। कुछ दिन पहले गाना आया था दोस्तों यरवा हो भर्ती पटनवा में, प्योर सेट सॉन्ग, और वो लगभग पच्चीस छब्बीस दिन हुआ दोस्तों, चौबीस मिलियन से ज़्यादा व्यूज क्रॉस कर लिया दोस्तों। वो गाना एक तरफा बज रहा है, उतना तो अभी पवन सिंह का भी व्यूज नहीं मिला दोस्तों, जो कि दो चार दिन में, दो चार दिन पहले गाना आया था दोस्तों बुलुकिया सड़िया, लगभग वो दस बारह दिन हुआ दोस्तों, पंद्रह सोलह मिलियन गया है व्यूज। और आशीष यादव जी का जितना व्यूज जा रहा है दोस्तों कि मत पूछो यार, सच में उस गाना का तारीफ किया जा रहा है दोस्तों। और मुझे लगता है दोस्तों कि आशीष यादव जी का जो गाना है भैया, उनका जीवन का सबसे बड़ा गाना होने वाला है दोस्तों, प्योर सेड सॉन्ग। भले आशीष यादव जी का गाना पचास साठ साठ मिलियन व्यूज गया दोस्तों, लेकिन उतना फास्ट व्यूज नहीं गया जितना आज यरवा हो भर्ती पटनवा में उस गाने में व्यूज मिल रहा है दोस्तों। और लोग पसंद कर रहे हैं, लोग वीडियो बना रहे हैं। और आशीष यादव जी का सोशल मीडिया पर लगातार बहुत ज़्यादा चर्चा किया जा रहा है दोस्तों। तो प्लीज़ एक बार ज़रूर जाके सुनिए, वो भी गाना तगड़ा है, लेवल का है। और दो दिन पहले जो गाना आया दोस्तों कन्यादान, वो भी गाना तगड़ा है दोस्तों। तभी तो मात्र अड़तालीस घंटा से ज़्यादा हुआ दोस्तों, बारह लाख से ज़्यादा व्यूज क्रॉस कर लिया दोस्तों। चिंटू राजा का लिरिक्स है, म्यूजिक है पप्पू भाई का दोस्तों। म्यूजिक में थोड़ा मोड़ा मुझे मिस्टेक लगा दोस्तों, म्यूजिक उतना सुनने में आनंद नहीं आया जितना यरवा हो भर्ती पटनवा में उस गाने का म्यूजिक उतना मज़ा लगा यार दोस्तों। और गाने का तरीका भी तो दोस्तों, उस गाने का लेवल ही अलग है भैया, तभी उतना व्यूज गया दोस्तों आशीष यादव जी का। और मुझे लगता है दोस्तों उस गाने में बहुत ज़्यादा मेहनत किए होंगे आशीष यादव दोस्तों, तभी उतना व्यूज मिला है, क्योंकि उस गाने को दोस्तों लिखे हैं अमन अलबेला, और अमन अलबेला दोस्तों मगही का सबसे बड़ा राइटर है दोस्तों। तो ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। बाकी फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।